नहीं कर पाए तो हाँ देखेंगे, करेंगे, मिलेंगे, सोचेंगे, देखेंगे, फिर वो वादे और सिलसिले वो चलते रहते हैं। और क्या होता है कि एक ही व्यक्ति को 20-20 बार फोन करने के बाद भी MEETING SET नहीं होता है। इसीलिए प्रोस्पेक्टिंग का मतलब है ट्रेलर, एडवर्टीजमेंट। अगर किसी प्रोडक्ट का एडवर्टीजमेंट भी आपको पसंद नहीं है तो उस प्रोडक्ट को आप कभी खरीदेंगे नहीं। अगर कोई मूवी का ट्रेलर आपको पसंद नहीं तो उस मूवी को देखने का विचार आप कभी नहीं करेंगे। इसीलिए ट्रेलर जबरदस्त, दमदार और अट्रैक्टिव होना चाहिए और 45 से अट्रैक्टिव करेंगे, आज मैं आपको बताने वाला हूं। अब नियम पे बात करेंगे। देखिए मेरी आदत है, मैं किसी भी टॉपिक पे वीडियो बनाता हूं पूरा बनाता हूं, अधूरा नहीं बनाता, इसीलिए रखा।
चलिए साथियों, आज का हम लोग टॉपिक को शुरुआत करते हैं साथियों। आज के साथियों जो टॉपिक हम लोगों का है साथियों, आज जो वीडियो चलाऊंगा साथियों वो है साथियों इनविटेशन का। यानी कि हम लोग का लीडर के साथ होता क्या है साथियों, सही तरीके से अब लोगों के साथ अपना प्लान प्रेजेंटेशन नहीं दे पाते हैं, लोगों को INVITE नहीं कर पाते हैं, लोगों को forsage के बारे में बता नहीं पाते हैं। तो चलिए साथियों, आप बने रहिए हमारा साथ और मैं स्टार्ट करता हूं साथियों वीडियो को।
बिल्कुल सही पढ़ा है दोस्तों आपने। ओनली 45 SECONDS में Phone पर MEETING कैसे SET करें। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, 1000 से भी ज्यादा लोगों ने कमेंट्स में इस वीडियो को रिक्वेस्ट किया है, तो आज इनविटेशन के ऊपर कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इनविटेशन का इंपॉर्टेंस क्या है, उसके बाद इनविटेशन का मीनिंग क्या है, और उसके बाद इनविटेशन की प्रोसेस और इस प्रोसेस के 10 नियम। आज मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस वीडियो के बाद आपको इनविटेशन के लिए कभी भी कुछ भी नया सीखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये कंप्लीट प्रोसेस आज मैं आपको यहाँ पे प्रैक्टिकली बताने वाला हूं। और साथ ही में कुछ मेरे वो दोस्त जो यहाँ पे कमेंट्स में लिखेंगे कि सर 45 SECONDS में अगर आप कांटेक्ट करेंगे तो वीडियो इतना लंबा क्यों है, उनके लिए मैं बताना चाहूंगा कि जब आप डॉक्टर बनते हैं, आप ऑपरेशन करते हैं, आपका ऑपरेशन 1 घंटे का हो सकता है, लेकिन उस 1 घंटे के ऑपरेशन को सीखने के लिए आपको 7 साल पढ़ाई करनी पड़ती है, आपको डॉक्टर बनना पड़ता है। आज मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं, इसीलिए इस वीडियो में 45 SECONDS में पॉसिबल नहीं है, हो सकता है कुछ मिनट आपको यहाँ पे अपने इन्वेस्ट करने पड़े। ये बड़ा मजेदार वीडियो है और आज आप प्रोस्पेक्टिंग के मास्टर बनने वाले हैं, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए और पूरा देखिए। लेकिन सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अधूरा काम मत कीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबाइए जिससे कि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, वहां पे क्लिक करके आप वो टॉपिक लिखिए या वो समस्या लिखिए जिसके ऊपर आप वीडियो चाहते हैं। मैं चाहता हूं हम उसी टॉपिक के ऊपर वीडियो बना के दे जो आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट लगता है और जिसमें आपको सबसे ज्यादा परेशानी है। तो इसको ना भूलिए, एक्टिव यूजर बनिए, डिस्क्रिप्शन में जाइए और जाने के बाद आप क्लिक कीजिए और वहां पे अपना प्रॉब्लम लिखिए या फिर वीडियो लिखिए जिस टॉपिक के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं।
Now let me tell you what is the importance of prospecting. देखिए, रिक्रूटमेंट प्रोसेस, इसमें सबसे पहला स्टेप है लिस्ट बिल्डिंग, उसके बाद आता है प्रोस्पेक्टिंग। लिस्ट बिल्डिंग बहुत ही सिंपल है। आप एक बार 200-500 लोगों के नाम लिख देंगे, आपने अपनी लिस्ट में मेरा नाम लिखा है तो मुझे पता नहीं है कि आपने मेरा नाम लिखा है या नहीं लिखा है, यहाँ पे कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं आने वाला। लेकिन रियल ऑब्जेक्शन तब आता है जब आप कस्टमर को कॉल करते हैं। प्रोस्पेक्टिंग वो स्टेप है जहां पे आप कस्टमर के साथ कम्युनिकेशन में आते हैं, आप कस्टमर के साथ टच में आते हैं और इसीलिए यहाँ पे ऑब्जेक्शन क्रिएट हो गए। अगर आप सही तरीके से ऑब्जेक्शन को हैंडल नहीं कर पाएंगे, अगर आप सही तरीके से प्रोस्पेक्टिंग नहीं कर पाएंगे तो क्या होगा कि आपके प्लान बहुत कम हो गए। आपका लिस्ट 500 लोगों का हो सकता है, लेकिन आपके प्लान अगर 50 ही हो गए तो आपके लोग बहुत कम जुड़ेंगे। इसलिए प्रोस्पेक्टिंग ये डिसाइड करता है कि कितने लोग आपका प्लान देखने के लिए आएंगे और कितने लोग आपकी टीम में जुड़ेंगे। अगर आप प्रोस्पेक्टिंग में स्ट्रगल करेंगे तो आपके प्लान बहुत कम हो गए, और अगर आप प्रोस्पेक्टिंग में मास्टर हो गए तो फिर आपको कोई रोक नहीं सकता बड़ी टीम बनाने के लिए। इसलिए प्रोस्पेक्टिंग बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब दूसरी बात है कि प्रोस्पेक्टिंग का मीनिंग क्या है। देखिए, प्रोस्पेक्टिंग का मीनिंग बहुत सिंपल है। जैसे मान लीजिए मूवी जो है वो प्लान शो है, तो उसका ट्रेलर जो है वो है प्रोस्पेक्टिंग। अगर आपको किसी मूवी का ट्रेलर ही पसंद नहीं आया तो आप उस मूवी को देखने के बारे में कभी सोचेंगे नहीं, जिंदगी में आप उस मूवी को देखने नहीं जाएंगे, क्योंकि ट्रेलर देख के आप इंप्रेस नहीं हुए। तो ये ट्रेलर है, अगर आप फोन पे 45 सेकंड में जबरदस्त इमेज क्रिएट करते हैं, उस बंदे को लगेगा कि यार इसको मिलने जैसा है, इसको मिलके मुझे कुछ फायदा होगा, ये बंदा जबरदस्त है, इसके पास कोई बिजनेस जबरदस्त है, तो आदमी भागा भागा आपके पास आएगा और आपके प्लान को देखेगा और आपके साथ जुड़ेगा भी। लेकिन अगर आपका ट्रेलर ही बकवास है, आप फोन पे ही ठीक से बात नहीं कर पाए, तो हाँ देखेंगे, करेंगे, मिलेंगे, सोचेंगे, देखेंगे, फिर वो वादे और सिलसिले वो चलते रहते हैं। और क्या होता है कि एक ही व्यक्ति को 20-20 बार फोन करने के बाद भी MEETING SET नहीं होता है। इसीलिए प्रोस्पेक्टिंग का मतलब है ट्रेलर, एडवर्टीजमेंट। अगर किसी प्रोडक्ट का एडवर्टीजमेंट भी आपको पसंद नहीं है तो उस प्रोडक्ट को आप कभी खरीदेंगे नहीं। अगर कोई मूवी का ट्रेलर आपको पसंद नहीं तो उस मूवी को देखने का विचार आप कभी नहीं करेंगे। इसीलिए ट्रेलर जबरदस्त, दमदार और अट्रैक्टिव होना चाहिए। और 45 सेकंड में कैसे अट्रैक्टिव करेंगे आज मैं आपको बताने वाला हूं। अब नियम पे बात करेंगे। देखिए, मेरी आदत है, मैं किसी भी टॉपिक पे वीडियो बनाता हूं पूरा बनाता हूं, अधूरा नहीं बनाता। इसलिए हर छोटे से छोटे टॉपिक को हमने यहाँ पे नियम बना के आपके सामने रखा है। सबसे पहला नियम क्या है? सबसे पहला नियम है, जब भी आप किसी भी व्यक्ति को कॉल करते हैं अपनी नीड ना दिखाए, अपनी गरज ना दिखाए, अपनी जरूरत ना दिखाए। और ये आप कैसे दिखाते हैं? जैसे आपने किसी को फोन किया, आपने बोला कि क्या मैं आपसे बात कर सकता हूं, मैं आपसे बात करना चाहता हूं, मैं आपको मिलना चाहता हूं, क्या आप मुझे 2 मिनट देंगे, क्या आप मुझे सुनेंगे। इस प्रकार की नीड अगर आप दिखाएंगे तो अगले आदमी को क्या लगेगा पता है?
अगला आदमी यही सोचेगा कि इस बातचीत से आपका फायदा है, उसका फायदा नहीं है। और दुनिया में किसी भी व्यक्ति को आपके और मेरे फायदे में कोई इंटरेस्ट नहीं है, उसको अपने फायदे में इंटरेस्ट है। इसलिए सबसे पहला नियम है कि जब भी किसी को बात करें तो देने वाला बनिए, लेने वाला मत बनिए। अपनी नीड ना दिखाए। आपकी बात करने का तरीका कुछ ऐसा होना चाहिए कि अगले व्यक्ति को अपना फायदा दिखे, आपका फायदा ना दिखे। इसलिए प्रॉपर तरीके से बात करना है और इन शब्दों का इस्तेमाल कभी नहीं करना है कि क्या मैं आपसे बात कर सकता हूं, क्या मैं आपसे दो मिनट बात कर सकता हूं, आपकी दो मिनट ले सकता हूं, आप अभी फ्री है, क्या मैं आपसे मिल सकता हूं, मैं आपको मिलना चाहता हूं। इस प्रकार के शब्द और इस प्रकार की फीलिंग का इस्तेमाल ना करें। रूल नंबर टू, किसी को भी फोन करके ये ना पूछे कि क्या आप अभी बिजी है। मैं आपको गारंटी करता हूं मोर देन 50% टाइम में यही जवाब आएगा, हाँ अभी बिजी हूं, बाद में फोन करो। आजकल हर आदमी बिजी है, चाहे कुछ काम करे या ना करे, बिजी हर आदमी है। इसलिए कभी किसी को फोन करके ये ना पूछे कि आप बिजी है। मैंने एक व्यक्ति को फोन किया था कि आप अभी बिजी है कि बात हो सकती है, उसने बोला मैं बिजी हूं। मैंने बोला ठीक है, फिर कब फ्री हो गए? उसने बोला एक साल बाद। आप सोचिए मेरी क्या हालत होगी, मैं कुछ बोल ही नहीं पाया क्योंकि मैंने ऐसा जवाब एक्सपेक्ट ही नहीं किया था। मेरे साथ ये हुआ है, मैं चाहता हूं आपके साथ ना हो। इसलिए आप किसी को भी फोन करके कभी ये ना पूछे कि क्या आप बिजी हो, आपसे बात हो पाएगी। इससे बेहतर है कि आप सीधा बात करना शुरू करें। ये छोटा पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे भी आप ध्यान में रखें। Rule number three, rule number three है कभी भी हेजिटेशन में बात ना करें। मैंने देखा है कई लोगों को, वो फोन पे बात करते हैं, हाँ हाँ एक्चुअली मैंने आपसे आ, मैं आपसे कुछ कहना, हेजिटेशन, ये आ आ ई ये सब बंद करना पड़ेगा। आपको एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करना है। आपकी बात में एक दम होना चाहिए, एक एक्साइटमेंट, एक पावर, एक जोश, एक जुनून होना चाहिए। लेकिन हाँ, ओवर एक्साइटमेंट भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। कहने का मतलब है कि आपकी आवाज में दम होना चाहिए, अगले आदमी को आपकी बात सुनने में, आपकी आवाज सुनने में एक इंटरेस्ट जागना चाहिए। इस प्रकार का स्टेट, इस प्रकार का मोटिवेशन आपको अपने अंदर क्रिएट करना पड़ेगा। Rule number four, and this is very very important. आपको एक बात समझनी है, there is a difference between presentation and invitation. Presentation अलग चीज है, इन्विटेशन अलग चीज है। जब आप इन्विटेशन के लिए कॉल करते हैं तब आप प्लान ना दिखाए। अगला आदमी आपको फोन पे पूछेगा क्या अपॉर्चुनिटी, आपने बोला डायरेक्ट सेलिंग, कौन सी कंपनी, ये कंपनी, क्या प्रोडक्ट, ये प्रोडक्ट, कितने का प्रोडक्ट, आपने वहां पे पूरा प्लान चालू कर दिया। आपको एक चीज समझना है कि प्लान अलग चीज है, इन्विटेशन अलग चीज है। इसीलिए आप जब INVITE करने के लिए कॉल करते हैं तो फोन पे कभी भी प्लान की बातें ना बताएं। आपका मतलब है INVITE करना। आप एक बार INVITE कर दीजिए, जो भी बातचीत होगी वो सामने बैठ के होगी। इस चीज को आप पूरी तरीके से अपने माइंड में क्लियर कर दीजिए।
Rule number five, rule number five है कि जब भी आप किसी को INVITE करें तो लाखों रुपया कमाना, करोड़पति बनना, बड़े सपने पूरे करना, दो लाख महीने कमाना, मर्सिडीज लेना, इन शब्दों का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये जो शब्द है ना, ये बदनाम हो चुके हैं। अगला आदमी आपको मिलने से पहले घबराएगा। उसका मेंटल स्टेट देखिए, उसका मानसिक लेवल देखिए। जो आदमी दस पंद्रह हजार की नौकरी करता है, आप उसको फोन करके बोलते हो कि तुम लाखों रुपया महीने कमाओगे, वो आदमी समझेगा कि आप पक्का किसी स्कीम में फंसे हुए, स्कैम में फंसे हुए, वो आपको मिलना ही नहीं चाहेगा। इसलिए इन शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना है। बड़े सपने, ड्रीम्स, लाखों रुपया, करोड़ों रुपया, मर्सिडीज, इन शब्दों का इस्तेमाल ना करें, इनकी जरूरत नहीं है। इसके साथ आप इन शब्दों का भी इस्तेमाल ना करें, मेंबर बनना, जुड़ गया, channel system, chain system, company, plan, product, इन शब्दों का भी इस्तेमाल ना करें, क्योंकि मार्केट में बहुत सी छोटी मोटी कंपनी है, उसने किसी और कंपनी का प्लान देखा है जो कंपनी सही नहीं है, और आप उन्हीं शब्दों का इस्तेमाल करेंगे तो अगले बंदे को लगेगा कि आप भी उसी कंपनी से बिलोंग करते हैं, और वो आपका प्लान देखने से पहले ही आपके नाम के ऊपर क्रॉस कर देगा और आपको मिलना ही नहीं चाहेगा। इसलिए इन शब्दों का इस्तेमाल ना करें। Rule number six, and this is very important, है क्यूरियोसिटी क्रिएट करना। अगले बंदे के दिमाग में इतने सवाल खड़े होने चाहिए कि ये किस अपॉर्चुनिटी के बारे में बात कर रहा है, ये क्या बिजनेस के बारे में बात कर रहा है, इसके पास कुछ तो है, मुझे जानना है। वो जानने की इच्छा पैदा करना, यही आपका सबसे मेन मोटिव है। देखिए, अगर आप शादीशुदा है तो एक एक्सपेरिमेंट कीजिए। आज आप घर पे जाइए और अपनी वाइफ को सिर्फ एक सवाल पूछिए कि मैं तुझे कुछ बात बताना चाहता हूं, बताने से घबरा रहा हूं, सोचता हूं आज बता ही दूं। अब आपकी वाइफ बोलेगी ठीक है बताइए, क्या बताना चाहते हैं जो आप बताना नहीं चाहते थे। फिर आप दो मिनट सोचिए और बोलिए कि नहीं तुम्हें नहीं बताना है। उसके बाद आपकी वाइफ के दिमाग में कितनी क्यूरियोसिटी क्रिएट होगी, क्या बात होगी, कौन सी बात होगी, क्यों नहीं बता रहे, क्यों नहीं बताया, क्या बताना चाहते थे, क्या बात है। जब तक आप कोई बात नहीं बताएंगे तब तक कुछ दूसरी चीज उनके दिमाग में आएगी नहीं। इसको बोलते हैं क्यूरियोसिटी। आजकल टीवी सीरियल में देखिए, पूरे हफ्ते सीरियल आता है सोमवार से लेकर शुक्रवार तक, सैटरडे और संडे नहीं आएगा। लेकिन वो लोग शुक्रवार को जब एपिसोड को एंड करते हैं तब आपको कुछ ऐसी बात बताते हैं कि सोमवार को हम आपको ये बताने वाले, ये राज खुलने वाला है। अगर आप इस राज को देखना चाहते हो तो सोमवार को टीवी चालू करके सामने बैठ जाइए। मतलब वो सोमवार के लिए आपके दिमाग में एक क्यूरियोसिटी क्रिएट करते हैं कि सोमवार का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, सोमवार का एपिसोड मुझे मिस नहीं करना है। वो अपने कस्टमर को वापस अपने सामने देखना चाहते हैं, इसलिए इस प्रकार की वो क्यूरियोसिटी क्रिएट करते हैं। तो आपका मेन टारगेट होना चाहिए कि मैं बात ऐसे करूं कि अगला बंदा मेरे प्लान को देखने के लिए एकदम क्यूरियस हो जाए, एकदम जिज्ञासा जागे उसके अंदर, और वो मेरे प्लान को देखने के लिए बेताब हो जाए, मुझे मिलने के लिए बेताब हो जाए। ये आपका सबसे मेन टारगेट होना चाहिए।
Rule number seven, 45 second rule. आपको 45 SECONDS में अपने फोन को रख देना है। अब कई सारे लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो गए, क्योंकि मैंने कई लोग देखे जो बोलते हैं 5 मिनट बात करो, 10 मिनट बात करो। देखिए 5-10 मिनट बात करने की जरूरत नहीं। आप जितनी लंबी बात करेंगे ना, आपको एक ही बात को रिपीट करना पड़ेगा और इससे क्या होगा कि उसकी वैल्यू खत्म होती जाएगी, उसका जो इंपैक्ट है वो खत्म होता जाएगा। और दूसरा बड़ा प्रॉब्लम है कि आप जितनी लंबी बात करेंगे, अगला आदमी आपसे सवाल पे सवाल पूछता जाएगा और आपको जवाब देने पड़ेंगे। और जवाब में क्या होगा कि आप इन्विटेशन करने गए थे और फोन पे आपने प्लान दिखाना शुरू कर दिया। इसलिए 45 SECONDS में आराम से आप पूरा अपना प्रोस्पेक्टिंग कर सकते हैं। 45 SECONDS में आप आराम से बातचीत करेंगे और MEETING भी सेट करेंगे। मैं आज आपको पूरी तरीके से प्रैक्टिकली सिखाने वाला हूं। ज्यादा से ज्यादा 1 मिनट, आपको घड़ी लेके बैठने की जरूरत नहीं कि 45 सेकंड में फोन रख देना, ऐसा नहीं है। आप 1 मिनट बात कीजिए, लेकिन मेरा कहने का मतलब है 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट बात नहीं करनी है। आपको कोशिश करनी है 45 SECONDS में आपकी बात हो जाए। और जैसे जैसे आपकी प्रैक्टिस बढ़ती जाएगी, आप 45 SECONDS में आराम से कॉन्टेक्ट करना सीख जाएंगे। अब 45 SECONDS में बात करनी क्या है, कॉन्टेक्ट करेंगे कैसे, इसके लिए आपको एक वर्ड याद रखना है जिस वर्ड का नाम है FOAI। F का मतलब है फैमिली, O का मतलब है ऑक्यूपेशन, A का मतलब है एग्री और I का मतलब है इन्विटेशन। आपको इस चार स्टेप में, इस चार ही स्टेप में 45 सेकंड में आपको कांटेक्ट कर लेना है। आप किसी भी व्यक्ति को कॉल करेंगे, आप कॉल करने के बाद हाय हेलो करने के बाद उसके फैमिली के बारे में पूछिए, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। होता क्या है कि हम किसी भी व्यक्ति को डायरेक्टली फोन करके अगर हमारे बिजनेस के बारे में बात करते हैं तो अगले पर्सन को लगता है कि हमने सिर्फ और सिर्फ इसीलिए कॉल किया कि हम उसे अपने बिजनेस में लाना चाहते हैं, हमारा फायदा है। लेकिन जब आप किसी को फैमिली के बारे में पूछते हैं तो आपके बारे में एक पॉजिटिव इंप्रेशन क्रिएट होती है। दूसरा फायदा यह है कि आजकल टेंशन का युग है, हर व्यक्ति किसी ना किसी स्ट्रेस में या टेंशन में होता है। लेकिन जब भी आप पूछते हैं कि आपके मम्मी पापा कैसे हैं, घर में सब लोग कैसे हैं, तो इससे आपकी तो एक पॉजिटिव इमेज क्रिएट होती है, साथ में वो व्यक्ति भी मानसिक रूप से एकदम शांत हो जाता है, क्योंकि वो अपने परिवार के बारे में सोचता है तो थोड़ी देर के लिए वो सारे टेंशन एक बार साइड में रख देता है। तो किसी भी व्यक्ति को कॉल करे, पहले फैमिली के बारे में पूछे। जब आप उसको पूछते हैं तो अगला आदमी भी आपको पूछेगा आपके घर में सब लोग कैसे हैं, तो आपको बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करनी है, आपको आराम से बात करनी है और आराम से आपको बताना है मेरे घर में भी सब लोग बहुत बढ़िया है। आपको कोई जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है। जो प्रोसेस अभी मैं बता रहा हूं ना वो 45 SECONDS में पूरा हो जाएगा। आप प्रैक्टिकल कीजिए, अगर नहीं होता है तो मुझे कॉल कीजिए, मैं आपको करके दिखाऊंगा, मैं प्रैक्टिकली भी करके दिखाऊंगा, डेफिनेटली होता है। दूसरा स्टेप है ऑक्यूपेशन। जैसे मान लीजिए आपने किसी व्यक्ति को फोन किया है, हम एक एग्जांपल से चलते हैं। मान लीजिए आपने अपने मामा जी को कॉल किया, तो आपने फोन किया मामा जी कैसे है, जय श्री कृष्ण मामा जी। तो यहाँ पे आपको एक चीज ये भी याद रखना है कि आपके, आप जब मामा को कॉल करते हो तो भांजे बन के फोन करिए, बिजनेसमैन बन के फोन ना करिए। आप नॉर्मल टोन में बात करें।
दोस्त को फोन करते हैं तो दोस्त की तरह बात कीजिए। अगर आप रिश्तेदार को फोन करते तो रिश्तेदार की तरह बात कीजिए, बिजनेसमैन बन के बात मत कीजिए। तो मामा जी को जब कॉल करेंगे तो क्या बात करेंगे? मामा जी कैसे है, घर में सब लोग कैसे है, तबीयत कैसी है? मामा जी ने बोला सब लोग ठीक है। तुम्हारे घर में सब लोग कैसे हैं? आपने बोला सब लोग बहुत बढ़िया है। अब दूसरा स्टेप है ऑक्यूपेशन, यानी कि व्यवसाय। अब मान लीजिए मामा जी बिजनेस करते हैं तो आपको दूसरे स्टेप में पूछ रहे हैं मामा जी आपका बिजनेस कैसा चल रहा है। अगर मामा जी नौकरी करते हैं तो मामा जी आपकी जॉब कैसी चल रही है। अगर मामा जी दुकान चला रहे हैं तो मामा जी आपकी दुकान कैसी चल रही है। आपको उनके बारे में बात करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि किसी भी व्यक्ति को अपने बारे में बात करने में इंटरेस्ट है, आपके बारे में बात करने में इंटरेस्ट नहीं है। इसलिए दूसरा स्टेप है F O A I, O मतलब ऑक्यूपेशन। अगर किसी स्टूडेंट को फोन करेंगे तो भाई पढ़ाई कैसी चल रही है आजकल। किसी दोस्त को फोन कर रहे हैं जो नौकरी कर रहा है, भाई जॉब कैसी चल रही है आजकल। तो यहां पे आपको उनके ऑक्यूपेशन के बारे में पूछना है। अब जब आप ये सवाल पूछेंगे तो आपको दो प्रकार के रिप्लाई आ सकते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। पॉजिटिव कम आएंगे, नेगेटिव ज्यादा आएंगे। किसी भी बिजनेसमैन को फोन करके पूछेंगे आपका बिजनेस कैसा चल रहा है, मामा जी बिजनेस कैसा चल रहा है, 90% केस में मामा जी बोलेंगे दाल रोटी निकल रही है, बहुत मंदी है, बिजनेस तो टूट चुका है। क्योंकि इनकी आदत होती है रोने की। बिजनेसमैन है वो कभी भी ये नहीं बताते कि उनको बहुत पैसा आ रहा है, ज्यादातर लोग छुपाते हैं। तो तीसरा जो स्टेप है वो है एग्री, F O A I, A मतलब एग्री कर रहे हैं। आपको किसी भी हालत में उनके रिप्लाई को ऑपोजिट रिप्लाई नहीं देना है, आपको उनकी बात को एग्री करना है। मान लीजिए आपके मामा जी ने कहा कि बिजनेस में बहुत मंदी है, तो आपको यह कहना है कि मामा जी आपकी बात बिल्कुल सही है, सिर्फ आपके नहीं हर बिजनेस में आजकल मंदी है, मैं आपकी बात से सहमत हूं। अगर आपके मामा जी ने कहा कि बिजनेस बहुत बढ़िया चल रहा है, तो आपको क्या कहना है, मामा जी मानना पड़ेगा आपके अंदर क्वालिटी है, ये तो मानना पड़ेगा आपका बिजनेस वाकई में बहुत अच्छा चल रहा है और ये सिर्फ और सिर्फ आप उसे चला रहे हैं। तो यहां पे आपने क्या किया, एग्री भी किया और साथ में अप्रिशिएट भी किया। इस हिसाब से अब मान लीजिए कोई जॉब पर्सन है, आपने फोन किया कि भाई जॉब कैसी चल रही है आपकी। अगला बंदा बोलता है यार जॉब से बड़ा परेशान हूं, बॉस मेरा मुझे बहुत डांटता है, परेशान हो चुका हूं, बिल्कुल मजा नहीं आ रहा है। तो आपको एग्री कैसे करना है? आपको एग्री ऐसे नहीं करना है सही बात है, बकवास जॉब है, छोड़ दे इसको, ऐसे एग्री नहीं करना है। तो आपको उनको बताना है कि देख यार कोई बात नहीं, चलता रहता है, सबकी यही हालत है, ठीक हो जाएगा, चिंता मत कर। इस प्रकार से आपको एग्री करना है। लेकिन अगर किसी व्यक्ति ने बोला कि जॉब मेरा बहुत बढ़िया है, मजा आ रहा है जॉब के अंदर, तो यहां पे आपको ये कभी नहीं बोलना है कि क्या जॉब में मजा है, छोड़ दे उस नौकरी को, आजा मैं तुझे बिजनेस दिखाता हूं। ईगो हर्ट नहीं करना है, किसी भी हालत में ईगो हर्ट नहीं करना है। आपको उनको यही बताना है कि ये बात तो माननी पड़ेगी, तुम्हारी जॉब वाकई में अच्छी है, तुम आदमी बढ़िया हो तो तुम्हारी जॉब भी बढ़िया होगी। इस बात से मैं पूरी तरीके से सहमत हूं। आपको सहमत होना है, आपको अगले इंसान को नीचा नहीं दिखाना है, उसके काम को नीचा नहीं दिखाना है, उसकी पोस्ट को, उसकी डेजिग्नेशन को या उसकी इनकम को कभी भी नीचा दिखाने की कोशिश ना करें, क्योंकि हमें उसे अपना दुश्मन नहीं बनाना है, उसको हमारे साथ बिजनेस में लेके आना है। इसलिए थर्ड स्टेप है एग्री करना। एग्री करेंगे मतलब आप एक पॉजिटिव इमेज क्रिएट करेंगे और ये बहुत ज्यादा जरूरी है। अब ये जो तीन स्टेप हुए, जैसे फैमिली, ऑक्यूपेशन और एग्री, ये तीनों स्टेप आपके लगभग लगभग 10 से 15 या 20 सेकंड या 25 सेकंड में हो जाएंगे, ज्यादा से ज्यादा 30 सेकंड में हो जाएंगे। अब फाइनली आपको INVITE करना है, कैसे INVITE करेंगे? अब इस डायलॉग को आप पूरी तरीके से याद रख लीजिए, आप इसको एकदम डिटो टू डिटो यूज कीजिए, तब भी आपको रिजल्ट मिलेगा। अब आप उनसे क्या बात करेंगे, आप उनसे बात कीजिए कि देखिए मामा जी, मैंने आपको एक खास मकसद से फोन किया है, आपका बिजनेस तो बहुत अच्छा चल रहा है, आपके बिजनेस को डिस्टर्ब किए बिना अगर आपको जिंदगी में आगे बढ़ने का, कुछ अलग काम करने का, नया काम करने का या यहां से भी आगे बढ़ने का एक मौका मिले, तो क्या आप उस मौके को देखना चाहोगे? बिल्कुल इन शब्दों का आपको इस्तेमाल करना है। देखना चाहोगे, करना चाहोगे नहीं, जुड़ना चाहोगे नहीं, देखना चाहोगे। देखने में किसी को प्रॉब्लम नहीं। अब मान लीजिए आपका एक दोस्त है रमेश, वो आईसीआईसीआई बैंक में जॉब करता है, तो आप रमेश को क्या बात करेंगे? देखो रमेश, तुम्हारी जॉब बहुत अच्छी है, वाकई में बहुत अच्छी बैंक में तुम नौकरी करते हो, लेकिन तुम्हारी नौकरी को डिस्टर्ब किए बिना अगर तुम्हें जिंदगी में यहां से आगे बढ़ने का, कुछ बनने का, कुछ अलग काम करने का, ज्यादा कमाने का एक मौका मिले, तो क्या उस मौके को तुम देखना चाहोगे? और यहां पे बिल्कुल आपका प्रोस्पेक्ट आपके प्लान को देखने के लिए तैयार हो जाएगा, क्योंकि उसे अपनी नौकरी, बिजनेस या पढ़ाई को डिस्टर्ब करने की जरूरत नहीं है। और जिंदगी में हर कोई आगे बढ़ना चाहता है, सबको ज्यादा पैसा कमाना है, सबको यहां से आगे बढ़ना है, हर कोई अपॉर्चुनिटी की तलाश में। तो इस प्रकार से आपको बात करनी है। और ये जो पूरा प्रोसेस है, फैमिली, ऑक्यूपेशन, एग्री होना और INVITE करना, ये पूरा प्रोसेस 40 से 45 सेकंड में 200% कंप्लीट होता है। आप इसको प्रैक्टिकली करके देखिए, इधर उधर की बातें नहीं करेंगे तो ये एक मिनट के अंदर का काम है और आपको इसी तरीके से बात करना चाहिए। अब यहां पे क्या होगा, यहां पे 50% प्रोस्पेक्ट आपको तुरंत बोलेगा ठीक है मैं देखना चाहता हूं, मैं जानना चाहता हूं, और 50% प्रोस्पेक्ट आपको सवाल पूछेगा। वो पूछेगा कौन सा मौका, कौन सी अपॉर्चुनिटी, कैसा बिजनेस, चेन सिस्टम है, चैनल सिस्टम है, एमएलएम है, जोड़ने का काम है, प्रोडक्ट बेचने का काम है, बंदे बनाने का काम है, लॉट्स ऑफ क्वेश्चन आपको पूछेंगे। और ये सारे क्वेश्चन का आपको मैं एक ही आंसर सिखाना चाहता हूं, सिर्फ एक आंसर। 100 तालों की एक चाबी, कोई भी ताला आ जाए ये चाबी वहां पे लगेगी। अगले बंदे ने बोला क्या है, आपको एक रूल बना देना है, आपको सवाल के बदले सवाल पूछना है, जवाब नहीं देना है। अगर अगले बंदे ने बोला कि क्या है, आप बोलिए देखिए क्या है क्या नहीं वो बात की बात है। सबसे पहला सवाल यह कि आपको जिंदगी में आगे बढ़ना है या नहीं, यस और नो। आपका प्रोस्पेक्ट बोलेगा आगे तो बढ़ना है, तो फिर क्या है क्या नहीं ये जानने के लिए हमें एक बार मिलना पड़ेगा। बोलिए आज मिले या कल।
अगले प्रोस्पेक्ट ने कहा कि क्या ये चेन सिस्टम है? आप बोलिए कि जिंदगी बनाने का सिस्टम है, आपको जिंदगी बनानी है, आपको आगे बढ़ना है। प्रोस्पेक्ट बोलेगा यस। तो क्या सिस्टम है क्या नहीं, ये जानने के लिए एक बार मिलना पड़ेगा। बोलिए आज मिले के कल। अगला प्रोस्पेक्ट बोलेगा इसमें कुछ पैसा लगाना पड़ेगा। देखिए पैसा लगाना ना लगाना तो दूर की बात है, ये तो पैसा कमाने का बिजनेस है। आपको पैसा कमाना है, हाँ मुझे तो कमाना है, तो क्या लगाना है क्या कमाना है सब कुछ जानने के लिए हमें एक बार मिलना पड़ेगा, आज मिले या कल। अगर प्रोस्पेक्ट बोलेगा कि ये लोगों को जोड़ने का काम है, देखिए जोड़ना तोड़ना सब छोड़ दीजिए, आपको जिंदगी में आगे बढ़ना है कि नहीं बढ़ना है? आगे तो बढ़ना है, तो क्या करना है क्या जोड़ना है क्या तोड़ना है सब कुछ जानने के लिए एक बार मिलना पड़ेगा। बोलिए आज मिले या कल। इस प्रकार से आप हर सवाल का जवाब दे सकते हैं, हर सवाल का जवाब दे सकते हैं, कोई भी ऑब्जेक्शन उसको आप हैंडल कर सकते हैं। लेकिन एक बार आपने जवाब देना शुरू किया तो फिर आप जवाब देते रहेंगे। तो अगला रूल मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब भी आपका प्रोस्पेक्ट आपको बोलता है ठीक है मैं आपसे मिलना चाहता हूं, तो आप उनको ऑप्शन दीजिए। आप बोलिए ठीक है आज मिले या कल। देखिए आप बोलेंगे कब मिले, वो बोलेगा अगले साल, तो क्या जवाब देंगे? फिर मेरी तरह आपको चुप होकर बैठना पड़ेगा। आप बोलिए आज मिलेगा कल, उसने बोला आज तो कोई बात नहीं, कल तो कोई बात नहीं, तो आज या कल, ऐसा आपको ऑप्शन देना है। अब उसने बोला कल मिलते हैं, कल सुबह के शाम, उसने बोला शाम को, ठीक है कोई बात नहीं, सुबह तब भी कोई बात नहीं, तो ऑप्शन देना जरूरी है। शाम को, तो शाम को कितने बजे, 5 बजे, 7 बजे, 8 बजे? उसने बोला शाम को 8 बजे, ठीक है, मेरे घर पे या तुम्हारे घर पे? तुम्हारे घर पे। तो कल शाम को 8 बजे मेरे घर पे MEETING फिक्स। इस प्रकार से आपको MEETING फिक्स करनी है। और यकीन मानिए ये पूरा का पूरा प्रोसेस 45 सेकंड में हो रहा है। मैं तो 30 सेकंड में सिखाता हूं, लेकिन आप मानोगे नहीं 30 सेकंड, इसीलिए मैं आज 45 सेकंड की बात कर रहा हूं, वरना मैं अपनी ट्रेनिंग में तो 30 सेकंड रूल सिखाता हूं और मैं प्रैक्टिकली स्टेज से लोगों को करके दिखाता हूं, फोन करके भी दिखाता हूं, और जो लोग ट्रेनिंग लेके जाते हैं वो भी 30-30 सेकंड में MEETING SET करते हैं। तो ये बिल्कुल मुमकिन है, कुछ भी नामुमकिन नहीं है। और मैं चाहता हूं कि आप इस टेक्निक को यूज कीजिए और 45 सेकंड में कांटेक्ट कीजिए और कमेंट्स में रिप्लाई कीजिए कि आपका काम हुआ कि नहीं। और उसके बाद भी आपको कुछ भी दिक्कत आती है तो आप रिप्लाई कीजिए, वहां पे भी मैं आपको जवाब दूंगा। दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है ये पूरा का पूरा प्रोसेस आपको समझ में आया होगा, आप इसे अप्लाई करेंगे और आपको जबरदस्त रिजल्ट मिलेगा। मैं चाहता हूं कि आप नेटवर्कर ना बने, आप महान नेटवर्कर बने, और महान नेटवर्कर बनने के लिए 4 बेसिक में मास्टर बनना पड़ेगा, टेक्निकल चीजों में मास्टर बनना पड़ेगा। टेक्निकली कुछ नहीं आएगा, मोटिवेशन का क्या करोगे आप लोग, कुछ नहीं कर पाओगे। मोटिवेटेड होगे 100 लोगों से बात करोगे, लेकिन बात करना नहीं आता तो 100 में से कोई प्लान देखने नहीं आएगा। लेकिन 2 से बात किया, एक प्लान देखने आ गया, 10 से बात किया, 5 प्लान देखने आ गया, तो आपका मोटिवेशन अपने आप बनता जाएगा और आप एक महान लीडर बनते जाएंगे। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। लास्ट में 2 बातें बताना चाहता हूं, इसको आप बहुत ध्यान से समझ लीजिए। पहली चीज यह है कि आपको प्रोस्पेक्टिंग डेली करना है, ये रोज की प्रोसेस है। अगर आप डेली प्रोस्पेक्टिंग करेंगे, आपकी टीम भी डेली प्रोस्पेक्टिंग करेंगी। डेली प्रोस्पेक्टिंग करेंगे, डेली प्लान हो गए, डेली प्लान हो गए तो लोग आपकी टीम में आएंगे, हर रोज नए लोग बिजनेस में आएंगे, तो आपका बिजनेस बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा और आप एक महान नेटवर्कर बनेंगे।
दूसरी बात, इसको दिमाग में बिठा लीजिए, आप कितने भी अच्छे प्रोस्पेक्टिंग करने वाले लीडर बन जाएंगे, फिर भी कुछ लोग जो ठान के बैठे कि हमें जिंदगी में आगे नहीं बढ़ना है, वो आपका प्लान देखने नहीं आएंगे। आपको हाँ और ना से कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अगर आप 10 लोगों से बात करते हैं, 6, 7 या 8 लोग प्लान देखने आते हैं तो बहुत बढ़िया है। आपको उन 7-8 के ऊपर फोकस करना चाहिए। वो 2-3 लोग जो नहीं आए उनके ऊपर दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप कितने भी अच्छे से बात करो लेकिन अगले आदमी को जिंदगी में आगे ही नहीं बढ़ना, उसके अंदर भूख ही नहीं है, तो आप कितनी भी अच्छी बात करेंगे उसके बाद भी आदमी नहीं आएगा। आप और मैं लॉ ऑफ एवरेज से बड़े नहीं हैं। लॉ ऑफ एवरेज सभी जगह पे लगेगा। जितने लोगों से बात करोगे हर आदमी नहीं आएगा, जितने लोग आएंगे हर आदमी नहीं जुड़ेगा, लेकिन हमें हर आदमी की जरूरत नहीं है। अगर आप डायरेक्ट सेलिंग की कंप्लीट प्रोसेस सीखते हैं तो मैं आपको गारंटी करता हूं मात्र 20 लोगों को ज्वाइन करने के बाद आप 3 से लेकर 4 साल में इस बिजनेस में 1 करोड़ से भी ज्यादा रुपए कमा सकते हो और उसके बाद इतना बड़ा एम्पायर खड़ा कर सकते हो कि आप महीने लाखों रुपया कमा सकते हो। और ये कैसे होता है मैं आपको सिखाऊंगा, मैं आपको सिस्टम सिखाऊंगा, वो सिस्टम आप बिल्ड करेंगे, सिस्टम आपकी जिंदगी बना के रख देगा। दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है ये पूरा सिस्टम आपको समझ में आया होगा। आप इसे फील्ड में अप्लाई करेंगे और आप इससे फील्ड में अप्लाई करके यहां से रिजल्ट भी लेंगे। आप इसे अप्लाई कीजिए। मैं चाहता हूं कि आप 45 सेकंड में MEETING SET करें और अगर आपको अच्छा रिजल्ट मिलता है, पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है, तो आप यहाँ पे कमेंट्स में जरूर बताएं। उसके बाद भी आपको कुछ भी दिक्कत है, परेशानी है, तब भी आप मुझे बताएं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। और एक बार फिर से मैं बताना चाहूंगा, डिस्क्रिप्शन में जाके अपना फेवरेट टॉपिक लिखना ना भूले, क्योंकि वीडियो की शुरुआत में मैंने बोला था, शायद अब तक आप भूल चुके होंगे। आप जाइए और वहां पे अपना टॉपिक सबमिट कीजिए और हो सकता है कि हम आपके साथ डायरेक्ट कम्युनिकेशन भी करें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक कर दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों को शेयर कीजिए जो डायरेक्ट सेलिंग से अपनी जिंदगी बनाना चाहते हैं। Wish you all the best and दोस्तों ये वीडियो अगर आपको जरूरत पड़े तो 5 बार देखिए, 10 बार देखिए, लेकिन आप प्रोसेस में मत भटकिए। मेहनत और मजदूरी का फर्क समझिए। अगर आप 2 साल, 3 साल, 4 साल से काम करें फिर भी टीम बिल्ड नहीं हो रहा है ना, तो मजदूरी हो रही है। आप स्ट्रगल करने के लिए इस बिजनेस में नहीं आए थे, आप मेहनत करने के लिए आए थे, आप कामयाब होने के लिए आए थे, आप अचीवमेंट करने के लिए आए थे। अगर एक व्यक्ति कामयाब हो सकता है तो हर कोई हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता? अगर कोई एक व्यक्ति कामयाब हुआ है तो आप भी हो सकते हैं। अगर आप इस प्रोसेस को अप्लाई करेंगे डेफिनेटली मैं आपको बता दूं आपको 100% फायदा मिलेगा। और इसमें आपको कहीं भी कुछ भी दिक्कत है आप कमेंट्स में लिखिए, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। Hi friends, I hope you all are doing very well. This is your friend and coach Chetan Chavda, motivational speaker and business coach. आज एक बहुत ही खास विषय पे बात करेंगे। दोस्तों network marketing बिजनेस में दो चीजें हमें सीखनी होती है। सबसे पहला सीखना है लोगों को बिजनेस में लेके कैसे आए।
और उसके बाद हमें सीखना होता है जो लोग हमारे बिजनेस में आए हैं उनको हम डेवलप कैसे करें, मतलब कि टीम कैसे बिल्ड करें। तो ऐसे देखने जाए तो इस पूरी इंडस्ट्री में सिर्फ दो ही ट्रेनिंग है, एक ही रिक्रूटमेंट यानी कि लोगों को लेके कैसे है, और दूसरा जो आए हमारे साथ उनको तैयार कैसे करें, डेवलप कैसे करें, टीम कैसे बनाए। दोस्तों लोगों को जोड़ना कोई बड़ी बात नहीं है, हर व्यक्ति 5, 10, 15 लोगों को जोड़ देता है, लेकिन टीम बनाना बहुत बड़ी बात है। टीम बनाना इस बिजनेस के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। जो टीम बना पाता है वो कामयाब हो जाता है, और जो टीम नहीं बना पाता वो बिजनेस से गायब हो जाता है। तो आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप एक बहुत बड़ी मजबूत टीम कम समय में कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले अगर आप इस चैनल में नए हैं तो पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जैसे कि आपको पता है इस चैनल में मैंने जितने भी वीडियो डाले हैं उसमें स्टेप बाय स्टेप आपको प्रोसेस बताया है। जैसे वो ऑब्जेक्शन हैंडलिंग है, या फिर प्लान दिखाना है, या प्लान दिखाने से पहले ज्वाइनिंग कराना है, या फिर ऑब्जेक्शन सोच के बताऊंगा उसको कैसे हैंडल करना है, अपनी टीम में प्लानर कैसे बना सकते हैं, डुप्लीकेशन कैसे करेंगे, डुप्लीकेशन की भी सीरीज है, लीडरशिप की भी सीरीज है। तो आज उसी प्रकार से मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप network marketing में एक बहुत बड़ी और मजबूत टीम कैसे बनाएंगे। देखिए सबसे पहले क्या टीम बनाना जरूरी है? नहीं, ये जरूरी नहीं है, ये कंपलसरी है, ये अनिवार्य है, क्योंकि network marketing बिजनेस का नाम ही टीम बिल्डिंग बिजनेस है। देखिए आप किसी भी व्यक्ति को जानते हैं जिसने network marketing बिजनेस एक बहुत बड़ी सक्सेस हासिल की है, उस व्यक्ति ने एक बहुत बड़ी टीम बिल्ड की होगी, उसने एक बहुत बड़ा नेटवर्क बनाया होगा। तो बहुत बड़ा नेटवर्क बनाकर ही, टीम बनाकर ही आप इस बिजनेस में कामयाब हो सकते हैं। दुनिया में जितने भी लोग कामयाब होते हैं वो टीम बनाते हैं, और वो लोग जो टीम बनाते हैं, ट्रेडिशनल बिजनेस में जो टीम बनाते हैं, वो लोग पैसा लगा के टीम बनाते हैं। मान लीजिए कि आपने एक कंपनी खोल दिया, एक फैक्ट्री खोल दिया जहां पे 200-500 लोगों को काम पे रख दिया, आप मालिक बन गए, तो वहां पे भी एक नेटवर्क बनता है, वहां पे भी एक टीम बनती है, लेकिन वो टीम पैसा लगा के बनती है। और network marketing बिजनेस में हम लोग प्रोडक्ट को प्रमोट करके यूजर की टीम क्रिएट करते हैं और यहाँ पे बिजनेस में आगे बढ़ते हैं। तो जिसकी जितनी बड़ी टीम है, जितने ज्यादा यूजर है, जितने ज्यादा लोग उसकी टीम में, उतना बड़ा उसका बिजनेस है, और जितना बड़ा बिजनेस है उतनी बड़ी कामयाबी है। तो ये कंपलसरी है। तो team building is compulsory, team बनानी ही पड़ेगी। जो लोग network marketing में फेल होते हैं वो टीम बनाने में फेल होते हैं, लोगों को जोड़ने में फेल नहीं होते। लोगों को जोड़ा जा सकता है, कई बार लोग पहचान से जुड़ जाते हैं, कई बार क्रेडिबिलिटी से जुड़ जाते हैं, कई बार प्रोडक्ट अच्छा लग गया इसीलिए जुड़ जाते हैं, लेकिन जुड़ने के बाद क्या टीम बना पाते हैं कि नहीं? तो आज हम पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे, और आज जो मैं स्टेप्स आपको बताने वाला हूं उससे आपको फायदा होगा कि आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि आप गलती क्या करते हैं। दूसरा, आपको यह पता चलेगा कि आप कौन से स्टेप पे अटके हुए, कहां से आप आगे नहीं बढ़ रहे। वो गियर चेंज करने वाली बात है ना, मैं अपनी ट्रेनिंग में कई बार सिखाता हूं कि गियर चेंज कीजिए। मान लीजिए आप बहुत अच्छे प्लानर हैं, आप बहुत अच्छा प्लान दिखाते हैं, आपका एक अच्छा इनकम भी आ रहा है, लेकिन जब आपकी टीम में चार प्लानर दूसरे बन जाते हैं ना, तो आपका गाड़ी दूसरे गियर में चला जाता है। जब पहले गियर में गाड़ी होती है ना, तो आवाज बहुत करती है और ईंधन भी सबसे ज्यादा खाती है और डिस्टेंस बहुत कम काटती है, क्योंकि स्पीड ज्यादा नहीं हो सकती। जैसे गियर चेंज होता है ना, आवाज चेंज हो जाती है। आपको पता है, आप स्कूटर चलाते हैं, बाइक चलाते हैं, चाहे फोर व्हील चलाते हैं, जैसे पहले गियर में गाड़ी आवाज करती है, जैसे दूसरे गियर में डालती है आवाज कम करती है, स्पीड बढ़ जाती है, माइलेज बढ़ जाती है। तो आपको पता चलेगा कि आपका गियर कहां से चेंज होगा, आप कौन से लेवल पे और कौन से लेवल पे पहुंचेंगे। अब एक मजबूत टीम बनाने की सबसे पहली रिक्वायरमेंट क्या है? सबसे पहली रिक्वायरमेंट है कि आप एक बहुत अच्छे प्लानर होने चाहिए। जी हां दोस्तों, आपको अपने बिजनेस प्लान का आता है ना, तब तक समझ लीजिए कि आपके पास हथियार है, बंदूक है, लेकिन आपको चलाना नहीं आता, तो आप उसका कुछ नहीं कर पाएंगे। आपको खुद प्लान दिखाना आना चाहिए, उसके बाद ही आप एक बहुत अच्छी टीम बना पाएंगे। और मैं तो यहां तक मानता हूं कि जिस दिन आप प्लान दिखाने के लिए पेन उठाते हैं ना, वो आपका बिजनेस में पहला दिन है। अगर आप इस बिजनेस में प्लान नहीं दिखा रहे, अभी भी आप अपने अपलाइन के कंधों पे बंदूक रख के चला रहे, तो समझ लीजिएगा आप अभी बिजनेस में है ही नहीं। आपका पहला दिन वो नहीं है जिस दिन आपने रजिस्ट्रेशन किया या जिस दिन आपने प्रोडक्ट लिया। आपका पहला दिन वो है जिस दिन आपने प्लान दिखाना शुरू किया, जिस दिन आपने पेन उठाया, वो आपका बिजनेस में पहला दिन है। अब टीम बनाने का सबसे पहला स्टेप, सबसे पहला स्टेप है भीड़ खड़ी करना। To create crowd is our first step. अब आप बोलेंगे सर टीम में से भीड़ पे आ गए आप। देखिए टीम बाद में बनती है, टीम जो है ना वो भीड़ में से बनती है। पहले भीड़ खड़ी करनी पड़ती है। जब तक आपके पास इनफ लोग नहीं है, पूर्ति मात्रा में लोग नहीं है, तो आप टीम नहीं बना पाएंगे। क्योंकि टीम बिल्ड करने के लिए आपको लोगों का सिलेक्शन करना पड़ेगा। सिलेक्शन करने के लिए ऑप्शन तो होने चाहिए आपके पास। और मैं आपको बताना चाहता हूं, लोग भीड़ खड़ी करने में ही फेल हो जाते हैं। क्या होता है उनके साथ, लोग आते हैं, बिजनेस ज्वाइन करते हैं। मान लीजिए इस महीने दस लोगों ने ज्वाइन किया तो दस और लोगों ने बिजनेस छोड़ दिया। नए लोग जुड़ते जाते, पुराने लोग बिजनेस छोड़ते जाते। ये बहुत बड़ी समस्या है। मैं ऐसे लोग को देखता हूं जो दो साल, तीन साल, चार साल से काम करते, चार साल पहले भी अकेले प्लान दिखाते थे, आज भी अकेले प्लान दिखाते। चार साल पहले भी थैला लेके घूम रहे थे, आज भी थैला लेके घूम रहे हैं। उनका काम नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि वो भीड़ खड़ी नहीं कर पा रहे। लोग आ रहे, जा रहे, आ रहे, जा रहे। उनकी टीम में डेड रेशियो बहुत ज्यादा है। उनका जो इनपुट रेशियो है, देखिए ये सारे फंडामेंटल है network marketing के, input ratio, output ratio, dead ratio. Input ratio, जैसे आपकी टीम में कितने लोग इन हो रहे हैं और आउटपुट रेशियो कितने लोग जा रहे हैं। देखिए आप कोई भी कंपनी कर ले, लोग जाएंगे, जाने वाले जाएंगे। वो एक कहावत है ना, जाने वाले को कौन रोक सकता है, वो हमारे लिए ही बनी है, तो उसको कोई रोक नहीं सकता। लेकिन हाँ, अगर आपकी सिस्टम अच्छी है, आपकी मीटिंग्स, ट्रेनिंग, सेमिनार, आपकी अपलाइन बहुत अच्छी है, तो जाने का रेशियो कम हो जाएगा, ठीक है। लेकिन लोग तो जाएंगे, तो जाना जो है उसको हम कम कर सकते हैं, लेकिन आना हमको बढ़ाना पड़ेगा, इनपुट रेशियो बढ़ाना पड़ेगा, तभी आप यहाँ पे भीड़ खड़ी कर पाएंगे, वरना भीड़ खड़ी नहीं होगी। अब भीड़ खड़ी करने के लिए क्या करना है उसका सॉल्यूशन बताता हूं। भीड़ खड़ी करने के लिए आपको खुद को बिजी करना है। और यहां पे मैं आपको एक सवाल पूछना चाहता हूं, क्या आप बिजी हैं?
Are you busy with network marketing business? अगर ये सवाल 100 लोगों को पूछा जाएगा ना, 95 लोग क्या बोलेंगे, yes sir I am very very busy, I don't have time, मेरे पास तो टाइम ही नहीं है, मैं बहुत बिजी हूँ। आप कहाँ पे बिजी है, आप कौन सा काम करने में बिजी है? यहाँ पे एक फंडामेंटल समझने की जरूरत है। देखिए, तीन प्रकार के काम होते हैं या फिर तीन प्रकार के टाइम होते हैं। सबसे पहला टाइम है productive time. Now what is productive time? देखिए, प्रोडक्टिव टाइम का मतलब होता है वो काम जिस काम से प्रोडक्शन होता है, जिस काम से बेनिफिट होता है, जिस काम से हमारी इनकम जनरेट होती है। Network marketing business result oriented business है, ये एफर्ट ओरिएंटेड बिजनेस नहीं है। ये नौकरी नहीं है कि आप 30 दिन करोगे तो आपको सैलरी मिलेगी, फिर काम हुआ कि नहीं हुआ, 30 दिन काम किया सैलरी मिलेगी, हाजिरी लगा दी सैलरी मिलेगी, ऐसा यहाँ पे नहीं होगा। यहाँ पे आप जो आउटपुट जनरेट करेंगे, आपकी टीम में प्रोडक्ट कितना सेल हुआ, आपकी टीम में ज्वाइनिंग कितना आया, आपका बिजनेस कितना हुआ, उसके ऊपर से आपका पे आउट बनता है। मान लीजिए एक व्यक्ति रोज के 4 घंटे काम करता है और एक व्यक्ति रोज के 8 घंटे काम करता है, लेकिन 8 घंटे वाले का आउटपुट कम है और 4 घंटे वाले का आउटपुट उससे डबल है, तो 4 घंटे काम करने वाला डबल पैसा कमाएगा क्योंकि आउटपुट उसका ज्यादा है। तो प्रोडक्टिव एक्शन आपकी कितनी है? जैसे कि प्रोडक्टिव एक्शन का मतलब है प्लान दिखाना। आपको और इससे थोड़ा डिटेल में समझने की जरूरत है। मान लीजिए क्रिकेट में एक ही मकसद है, रन बनाना। पूरा का पूरा गेम रन बनाने के लिए है, फील्डिंग, बैटिंग, बॉलिंग सब कुछ रन के इर्द गिर्द है। उसी प्रकार से आपका जो बिजनेस है उस पर सबसे ज्यादा मैटर होता है कि आपकी टीम में बिजनेस वॉल्यूम कितना आ रहा है, आपकी टीम में प्रोडक्ट कितना सेल हो रहा है, आपकी टीम में नया डिस्ट्रीब्यूटर कितना आ रहा है, इसी के ऊपर आपकी इनकम डिपेंडेंट है। तो ये जनरेट करने के लिए, ये बिजनेस जनरेट करने के लिए आप जो एक्शन लेते हैं उसको प्रोडक्टिव एक्शन कहा जाएगा। मान लीजिए कि आप किसी को प्लान दिखा रहे हैं, ये प्रोडक्टिव एक्शन है क्योंकि अगला बंदा अगर जुड़ गया तो आपका पेमेंट बनेगा। आप किसी को प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, ये भी प्रोडक्टिव एक्शन है, यहां से भी इनकम जनरेट होगी। तो ये सारी प्रोडक्टिव एक्शन है। आप किसी को INVITE कर रहे हैं तो INVITE कर रहे हैं तो आप प्लान के लिए अपॉर्चुनिटीज क्रिएट कर रहे हैं, आप किसी को फॉलोअप कर रहे हैं, क्लोजिंग कर रहे हैं, आप कहीं पे होम MEETING कर रहे हैं, ये सारे प्रोडक्टिव एक्शन है। लेकिन ज्यादातर लोग क्या करते हैं, पूरा दिन घूमते हैं, टाई पहनते हैं, अपलाइन को मिलते हैं, डाउनलाइन को मिलते हैं, मिलके बातचीत करते हैं, डिस्कशन करते हैं, इंटरनेट पे सर्वे करते हैं, कौन सी कंपनी अच्छी है, कौन सी कंपनी बढ़िया है, कौन सा लीडर का वीडियो कितना चला, कौन सा लीडर कामयाब हो रहा है, कौन सा लीडर किधर हो गया। इससे आपको पैसा नहीं आएगा। सर मैं बहुत पॉजिटिव हूं, पॉजिटिव पॉजिटिव रहने से पैसा नहीं आएगा, काम करने से पैसा आएगा। तो आपको काम करना पड़ेगा। आप देखिए खुद को कि आप जितना काम करते हैं उनमें से प्रोडक्टिव काम कितना है। ना what is active time? मान लीजिए आप सुबह 9 बजे घर से निकल गए और रात के 11 बजे तक ये बिजनेस करते हैं, तो 14 घंटा आपने काम किया एक्टिव टाइम। आप 14 घंटे इस बिजनेस में एक्टिव है, 14 hours is your active time.
लेकिन आपको पे आउट एक्टिव टाइम का नहीं मिलता। अब आप देखिए कि आपने जो 14 घंटे एक्टिव टाइम था उसमें प्रोडक्टिव टाइम कितना था। क्या आज आपने किसी को प्लान दिखाया? क्या आपने आज किसी को प्रोडक्ट सेल किया? क्या कहीं पे होम MEETING की? क्या कहीं पे फॉलो किया? कितने लोगों को Phone पे INVITE किया? ये सब प्रोडक्टिव टाइम है और प्रोडक्टिव टाइम में आपको बिजी होना है। आप अकेले एक्टिव टाइम में बिजी रहेंगे तो इससे आपका काम नहीं होने वाला। तीसरा टाइम है डेवलपमेंट टाइम। जैसे आप अपनी टीम में किसी को प्लान करना सिखा रहे हैं, किसी को INVITE करना सिखा रहे हैं, किसी का लिस्ट बिल्डिंग कर रहे हैं, किसी को ऑब्जेक्शन हैंडलिंग सिखा रहे हैं, किसी को बिजनेस के विजन बता रहे हैं, बिजनेस में उसको परमानेंट कर रहे हैं, तो ये सारा आपका डेवलपमेंट टाइम है। ये भी जरूरी है। ये कैसे करना है? जैसे दोपहर का जो टाइम है, मान लीजिए बहुत गर्मी है, कहीं पे MEETING नहीं हो सकती, कोई मिल नहीं सकता, तो उस टाइम पे आप अपनी किसी डाउनलाइन को साथ बिठाइए, प्रैक्टिस कीजिए। ये डेवलपमेंट टाइम है, ये भी जरूरी है। तो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है आपका एक दिन में 2 से 3 घंटा आपका प्रोडक्टिव टाइम होना चाहिए, उसके बाद आपका डेवलपमेंट टाइम होना चाहिए और उस बाकी जो बचा वो सब एक्टिव टाइम है। तो आपको मैक्सिमम टाइम में प्लान दिखाने में बिजी रहना पड़ेगा। तो बिजी तो आप है, लेकिन कहां पे बिजी है? अगर आप डेली प्लान शो नहीं कर रहे हैं तो समझ लीजिए कि आप एक बहुत बड़ी टीम नहीं बना पाएंगे, आप गलत डायरेक्शन में हैं। आप अपने आप से जो उम्मीदें लगा के बैठे वो उम्मीदें पूरी नहीं होगी। देखिए मैं सीधी सीधी बात बोलता हूं, दुख लगे तो मुझे माफ कर दीजिए, लेकिन ये हकीकत है। मैं नहीं चाहता कि आपका समय बिगड़े, क्योंकि आपका समय बिगड़ने वाला अगर आप डेली प्लान नहीं दिखाएंगे। इसके बहुत से फायदे हैं। अगर आप डेली प्लान दिखाते हैं, आपकी टीम आपको कॉपी करती है, वो भी डेली प्लान दिखाते हैं। देखिए हर चीज कॉपी होती है, because this is a copycat marketing. तो आप जो करेंगे आपकी टीम भी वही काम करेगी। तो सबसे पहला स्टेप है आपको खुद को बिजी होना है। कहां पे बिजी होना है? प्लान दिखाने में बिजी होना है। यस और नो? अब बिजी होना कैसे है, कैसे आप मैक्सिमम प्लान अपनी टीम में दिखा पाएंगे, वो भी मैं आपको बताता हूं। देखिए कुछ गलती, सबसे पहली गलती मैं आपको बताता हूं कि लोग यहां पे गलती क्या करते हैं। लोग क्या करते हैं, बहुत पहले डुप्लीकेशन करना स्टार्ट कर देते हैं, भीड़ खड़ी करने से पहले डुप्लीकेशन करना स्टार्ट कर देते हैं। कैसे? मान लीजिए आपके पास 5-10 लोग ही है और आप उनको डुप्लीकेट करना चाहते हैं। अब आप उनसे उस प्रकार का कमिटमेंट ले नहीं पाएंगे क्योंकि आपके पास ऑप्शन नहीं है ना, और उनको भी पता है आपके पास ऑप्शन नहीं है, तो वो लोग भी अपने ईगो से काम करेंगे, उनको पता है कहां जाओगे आप, उन्हीं के पास जाओगे। तो इसीलिए भीड़ खड़ी करना बहुत ज्यादा जरूरी है कि जब आपके पास 100-150 ऑप्शन हो गए तो आप वहां से लोगों को सिलेक्ट कर सकते हैं कि किसको डुप्लीकेट करें और किसको डुप्लीकेट ना करें। इसीलिए पहला जो स्टेप है वो भीड़ खड़ी करना है। भीड़ खड़ी करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब आप खुद को बिजी कैसे रखेंगे? देखिए यहां पे भी मैं आपको बताता हूं। मान लीजिए कि आप मिस्टर ए के साथ काम करें, आपके पास एक ही डाउनलाइन मिस्टर ए, अब उसके लिस्ट पे काम करके आपने मिस्टर बी को ज्वाइन किया। अब ज्यादातर लोग क्या गलती करते हैं, बी को बोलते हैं देखिए ए आपकी अपलाइन है, आप इनको फॉलो कीजिए, और ए को बोलते हैं ये आपकी टीम है, लीडर बनो। ये आपकी गलती है। आप बी को बोलिए कि सर कुछ भी दिक्कत है मुझे फोन कीजिए, मैं हूं।
बी की टीम में से सी ने ज्वाइन किया, सी को बोलिए कुछ भी काम है मुझे फोन कीजिए। सी की टीम में से डी ने ज्वाइन किया, डी को बोलिए कुछ भी काम है मुझे कॉल कीजिए। अब ए भी आपको फोन कर रहा है, बी भी आपको फोन कर रहा है, सी भी आपको, डी भी आपको। कुछ लोग को हेडेक लग रहा है, ये हेडेक नहीं है, ये खुद को बिजी करने का तरीका है। जब तक 30 से 40 लोग आपको डायरेक्टली कॉल नहीं करते तब तक आप ये काम करते जाओ। इससे क्या होगा पता है, अब आपको कॉन्टेक्ट ढूंढने जाने की जरूरत नहीं है। आप सुबह उठोगे आपको कॉल आएगा, सर दो लोगों को प्लान दिखाना है, दोपहर को किसी का फोन आया, सर चार लोग को प्लान दिखाना है। आपका पर डे 8 से 10 प्लान होगा ही होगा, और पर डे 8 से 10 प्लान होगा तो दूसरा काम करने का आपके पास टाइम नहीं होगा। और यही तो मैं चाहता हूं कि दूसरा काम करने का आप टाइम निकालो ही नहीं, आपका मैक्सिमम टाइम प्रोडक्टिव काम के पीछे जाना चाहिए, प्रोडक्टिव एक्शंस के पीछे जाना चाहिए, और यही हमको करना है। तो जब आप पर डे के 8 से लेकर 10 प्लान दिखाते हैं तो पर डे की 2, 3 या 4 ज्वाइनिंग आना शुरू हो जाएगा। और जब आप इतनी मेहनत करेंगे, इतने काम करेंगे, तो आपकी टीम भी इसको कॉपी करना स्टार्ट कर देगी, वो भी आपकी तरह प्लान दिखाना शुरू कर देंगे। तो होगा क्या, एकदम से बहुत से लोग आपकी टीम में आ जाएंगे और एक भीड़ खड़ी हो जाएगी। मान लीजिए पर डे की 5 ज्वाइनिंग आती है तो महीने की 150 ज्वाइनिंग। अब आप खुद अपने आप से एक सवाल पूछिए। थोड़े दिन पहले मैं एक जगह पे था, एक लीडर को मैंने पूछा कि आपकी टीम में कितने प्लानर है? उन्होंने कहा मेरी टीम में 20 प्लानर है। पिछले महीने आपकी टीम में कितने लोगों ने ज्वाइन किया? पिछले महीने मेरी टीम में 20 लोगों ने ज्वाइन किया। मतलब एक व्यक्ति ने एक व्यक्ति को ज्वाइन कराया, 20 प्लानर ने मिलकर 20 लोगों को ज्वाइन किया, मतलब एक व्यक्ति ने एक व्यक्ति को ज्वाइन कराया पूरे महीने में। अब एक व्यक्ति को ज्वाइन कराने के लिए कितने प्लान दिखाने पड़ते हैं? लॉ ऑफ एवरेज बोलता है 3 प्लान दिखाने पड़ते हैं। तो एक व्यक्ति को ज्वाइन करने के लिए, मतलब उनकी टीम में 20 प्लानर थे, 20 लोग ज्वाइन हुए, मतलब टोटल प्लान कितने हुए? 60 प्लान हुए। 20 लोगों को ज्वाइन कराने के लिए 60 प्लान हुए। अब ये 60 प्लान करने के लिए प्लानर कितने हैं? 20। मतलब एक प्लानर ने 3 प्लान दिखाए, एक प्लानर ने 30 दिन में 3 प्लान दिखाए, मतलब 10 दिन में एक प्लान दिखाया। जबकि मैं क्या सिखा रहा हूं आपको, एक दिन में 10 प्लान। ये उल्टा है पूरा। जब तक ये उल्टा का सीधा नहीं होगा, आप बड़ा टीम नहीं बनेगा, कामयाब नहीं बनोगे। दूसरे लोगों की फोटो पोस्टर देखते रहोगे, उनके फैन बनते रहोगे, लेकिन आप कभी भी बड़े स्टेज पे नहीं जा पाओगे। इस गेम को समझिए। मुझे बड़ा दुख होता है, मैं लोगों को देखता हूं ये गलती करते हैं। प्लान दिखाने का बिजनेस है, काम करने का बिजनेस है। अच्छा, कोई कोई पूछता है सर कब तक प्लान दिखाना है? ये तो ये सवाल हो गया कि सर दरिया में गिरा हूं कब तक तैरना पड़ेगा? भाई जब तक किनारा नहीं आता तब तक तैरना पड़ेगा, बहुत सिंपल बात है। तो इस प्रकार से अगर आप खुद को बिजी कर देंगे प्लान दिखाने में, देखिए मेरा फर्स्ट स्टेप क्या मैंने आपको बताया था, भीड़ खड़ी करना। भीड़ कैसे खड़ी होगी? बिजी होने में। कहां बिजी होना है? प्लान दिखाने में बिजी होना है, प्रोडक्टिव काम में बिजी होना है। प्रोडक्टिव काम में बिजी हो जाओ, भीड़ खड़ी होगी, लोग जुड़ेंगे और जबरदस्त हमारा क्राउड क्रिएट हो जाएगा, मतलब हमारा टारगेट कंप्लीट हो जाएगा। भीड़ खड़ी करना हमारा सबसे पहला स्टेप है। अगर आपने भीड़ खड़ी कर दी, आपने ऐसी भीड़ खड़ी कर दी कि आपके पास टाइम ही नहीं है, खाने का भी टाइम नहीं, इतने प्लान हो रहे हैं, तो दूसरा स्टेप है इस भीड़ में से लोगों को सिलेक्ट करना।
अब आप एक चीज समझ लीजिए कि आपको कामयाब होने के लिए, बहुत बड़ी टीम बनाने के लिए मात्र 10 लोगों की जरूरत है। आपको हजारों लोगों के साथ काम करने की जरूरत नहीं है। आप सपोर्ट सबको कीजिए, मना मत कीजिए किसी को, लेकिन स्पेशल प्लानिंग 10 लोगों के साथ कीजिए। अब ये 10 लोग का चुनाव कैसे करें, किसको चुने और किसको ना चुने, तो यहाँ पे कुछ नियम मैं आपको बता देता हूँ। वैसे ये डुप्लीकेशन सीरीज के ऊपर ऑलरेडी मैं 2 वीडियो दे चुका हूँ, जिसमें दोनों ही चीजें जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ ऑलरेडी वहां पे वीडियो में दी गई है कि कैसे लोगों को सिलेक्ट करें पहले पार्ट में है, और दूसरे पार्ट में है कि जो लोग सिलेक्ट किए उनके साथ काम कैसे करें। फिर भी मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि आगे क्या करना है। अब डुप्लीकेशन के लिए सिलेक्ट करने के लिए सबसे पहला क्राइटेरिया क्या है, रूल नंबर 1 क्या है? रूल नंबर 1 है उस व्यक्ति को सिलेक्ट कीजिए जिस व्यक्ति के सपने आपसे भी बड़े हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास होंडा सिटी है तो मर्सिडीज की बात कौन कर रहा है? अगर आप 2 लाख महीने कमाने के बारे में सोच रहे हैं तो 5 लाख की बात कौन कर रहा है? किसके सपने आपसे भी बड़े हैं? कौन बड़ी बात करता है, कौन बड़े सपने देखता है, कौन बड़े बड़े सपनों के बारे में हमेशा बात करता है, उस व्यक्ति को सिलेक्ट कीजिए जिसके सपने आपसे भी बड़े हैं। ये पहला क्वालिटी। दूसरा क्वालिटी, जो आपकी बात मानता है। जो व्यक्ति आपकी बात नहीं मानता वो आपके किसी काम का नहीं है, चाहे वो कितना भी टैलेंटेड है, चाहे उसके अंदर कितना भी पोटेंशियल, लेकिन आपकी बात नहीं मानता तो आप उसे कुछ नहीं सिखा पाओगे। इसलिए दूसरा क्वालिटी है रूल नंबर 2, जो आपकी बात मानता है उस व्यक्ति को आप सिलेक्ट कीजिए। Now what is rule number 3? Rule number 3, जो व्यक्ति खुद पे खर्चा करने को तैयार है। देखिए कुछ लोग क्या करते हैं, बड़े सपने देखते हैं, बड़ी बड़ी बात करते हैं, आपके आसपास घूमते हैं, लेकिन 100 रुपया सेमिनार टिकट का बोलता है सर आप दे दीजिए, सेमिनार है दूर है, 100 रुपये का खर्चा होगा, नहीं आएंगे, 50-100 रुपये का खर्चा करते हैं। देखिए network marketing में लीडर के सामने बहुत बड़ी चैलेंज क्या है पता है? लोगों की सोच को बड़ी करना, लोगों की सोच को बड़ी करना। अब आपके पास दो ऑप्शन है, एक, एक व्यक्ति की सोच को बड़ी करो और दूसरा बड़ी सोच वाला व्यक्ति ऑलरेडी आपके पास है, आप किसको सिलेक्ट करेंगे? जो ऑलरेडी बड़ी सोच वाला है। तो उस व्यक्ति को सिलेक्ट कीजिए जो खुद पे खर्चा करने को तैयार है। जो व्यक्ति खुद पे 100 रुपए का खर्चा नहीं करता है ना, उसकी सोच बड़ी करते करते आपकी छोटी हो जाएगी। इसलिए बोल रहा हूं भीड़ खड़ी कीजिए, ऑप्शन है आपके पास, आपको इस प्रकार के लोग मिलेंगे जिनकी सोच बड़ी है। तो ये तीसरा क्वालिटी उसके अंदर होना चाहिए। चौथा रूल क्या है? फोर्थ रूल, ध्यान से समझिए, उस व्यक्ति को सिलेक्ट कीजिए जो आपको मोटिवेट करता है। अब आप बोलेंगे सर ये तो उल्टा हो गया, मेरा काम है डाउनलाइन को मोटिवेट करना, डाउनलाइन मुझे मोटिवेट कैसे करेगा? नहीं, ऐसा भी होता है। जैसे मान लीजिए आपने एक डाउनलाइन को फोन किया तो उसने फोन ऐसे उठाया, हाँ सर, हाँ कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है सर देखते हैं, तो आप डीमोटिवेट हो गए। आपको लगा यार मेरी टीम में तो कोई जोश ही नहीं है। उसको जब भी बात करते हैं वो डीमोटिवेट कर देता है। उसको जब भी फोन करे कभी उठाएगा कभी नहीं उठाएगा, कभी ढीली ढीली बात करता है, तो आपको मजा नहीं हो रहा है। लेकिन कोई कोई डाउनलाइन ऐसा होता है, yes sir good morning sir, अरे सर मजा आ जाएगा, तूफान खड़ा कर देंगे, आपकी टीम का पहला डायमंड मैं बनूंगा, मजा आएगा सर, सेमिनार कब है, मैं आऊंगा।
आपको लगता है अरे वाह मेरी टीम में ऐसे भी लोग, आप मोटिवेटेड हो गए। तो ऐसे लोगों को डुप्लीकेट कीजिए, ऐसे लोगों को सिलेक्ट कीजिए जो आपको मोटिवेट करते हैं। ये बहुत ज़्यादा जरूरी है। ये पॉइंट नंबर 4 है। उसके बाद है रूल नंबर 5, उस व्यक्ति को सिलेक्ट कीजिए जो आपकी कंपनी के प्रोडक्ट यूज करता है। क्योंकि जो व्यक्ति आपकी कंपनी के प्रोडक्ट यूज नहीं करता ना, वो व्यक्ति को अभी भी प्रोडक्ट के ऊपर बिलीफ नहीं है। जिसको खुद प्रोडक्ट के ऊपर बिलीफ नहीं, वो लोगों को प्रोडक्ट सेल करने में आगे नहीं बढ़ेगा। इसलिए उसको सिलेक्ट कीजिए जो कंपनी के सारे प्रोडक्ट खुद इस्तेमाल करता है। रूल नंबर 6, उस व्यक्ति को सिलेक्ट कीजिए जो व्यक्ति हमेशा इस कंपनी के MEETING सेमिनार को हो जाओ, मैं बैठा हूं, चिंता मत करो, तुम कामयाब हो जाओगे, तो फिर डाउनलाइन बिंदास हो जाता है। डाउनलाइन से कमिटमेंट लो, अपलाइन को कमिटमेंट दो। ये सारे बेसिक्स है network marketing के, ये आपको सीखने पड़ेंगे और ये आपको दुनिया की किसी किताब में नहीं मिलेंगे, ये प्रैक्टिकल नॉलेज से ही आपको पता चलेगा। कौन कौन से कमिटमेंट लेंगे? सबसे पहला कमिटमेंट कि अगले 4 से 5 साल जब तक आप कामयाब नहीं होते ना आप कंपनी बदल सकते ना मैं बदलूंगा। क्योंकि होता क्या है, आप जिसके पीछे मेहनत करते हो 6 महीने बाद कंपनी बदल देता है, आपके 6 महीने बेकार हो गए, 1 साल बेकार हो गया, 2 साल बेकार हो गया, फिर जीरो से स्टार्ट करेंगे। तो पहले ही पूछ लो कि भाई कंपनी बदलना तो बदलो, कोई बात नहीं, लेकिन अगर पूरी ईमानदारी से काम करना है तो मैं आपको अपनी 10 लोगों की टीम में ले रहा हूं। दूसरा कमिटमेंट कि यहां पे आपका और मेरा कम्युनिकेशन प्रॉपर होना चाहिए। डेली सुबह मैं आपको कॉल करूंगा, आपका फोन उठना चाहिए। अगर नहीं उठा पाए तो बैक कॉल करना है, आपको पूरी तरीके से रिस्पॉन्स करना है, क्योंकि आप रिस्पॉन्स ही नहीं करेगा बंदा, आप उसको कुछ सिखा नहीं पाएंगे, ठीक है। और रोज रात को सोने से पहले आपको मुझे कॉल करना है। इस प्रकार से हमारा कम्युनिकेशन डेली चलेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, तूफान आ जाए, बारिश आ जाए, कर्फ्यू हो जाए, डेली हमारा कम्युनिकेशन रहेगा। ये दूसरा नियम है। तीसरा कमिटमेंट आपको क्या लेना है? तीसरा कमिटमेंट आपको लेना है कि अगले 4 से 5 साल तक मैं आपको गाइड करूंगा। मेरा काम है रास्ता दिखाना, चलना आपको खुद है, मैं आपको सब कुछ सिखाऊंगा, करना आपको खुद है। आप ये नहीं बोलेंगे सर आप कीजिए आप कीजिए, आपको खुद करना पड़ेगा। क्योंकि ज्यादातर डाउनलाइन क्या करते हैं, अपलाइन के आंचल में बैठ जाते हैं, कुछ नहीं करते, अपलाइन के भरोसे बैठते हैं, आंख बंद करके अंतर ध्यान हो जाते हैं, मेरा अपलाइन सब कुछ करेगा। और ऐसा अपलाइन ऐसा 10 लोगों को लेके भी घूमता है। फिर वो बोलता है सर मेरा बिजनेस क्यों नहीं बढ़ रहा है? क्योंकि आपने ऐसे लोगों को बिठाया है जो कुछ करना नहीं चाहते, बस आपके भरोसे बैठे। आपको ऐसे लोगों को लाना पड़ेगा जो आपके साथ मिलकर आगे बढ़े और आपसे भी बड़ा बिजनेस करना चाहते हैं। तो ये तीसरा पॉइंट है। फोर्थ पॉइंट बड़ा खास है, आपको उनको बोलना है देखिए आज के बाद मैं आपको कभी पॉजिटिव नहीं करूंगा, आपको खुद पॉजिटिव रहना है। क्योंकि होता क्या है पता है, आपका मैक्सिमम टाइम अपनी डाउनलाइन को पॉजिटिव करने में चला जाता है। अगर एक बार बंदा पॉजिटिव हो गया तो आगे कुछ बिजनेस की बात हो, प्लानिंग हो, काम हो, लेकिन वो बार बार नेगेटिव हो जाता है। तो आप पहले ही बोल दीजिए देखिए भाई ये आपके सपने, आपको हमेशा पॉजिटिव रहना, मैं भी पॉजिटिव रहूंगा, ना आप डीमोटिवेट होगे ना मैं डीमोटिवेट होऊंगा। तो इस प्रकार का कमिटमेंट आपको पहले ले लेना है। पांचवा कमिटमेंट, आज के बाद इस बिजनेस की हर MEETING, हर सेमिनार आपके लिए पहली प्रायोरिटी होगी, मेरे भी पहली प्रायोरिटी होगी। हम कभी बहाना नहीं निकालेंगे, ना मैं निकालूंगा ना आप निकालेंगे। ये कमिटमेंट पहले ले लीजिए, उसके बाद दिक्कत नहीं आएगी।
छठा कमिटमेंट कि आप मुझे कभी कुछ नहीं सिखाओगे, मैं जैसा बोलूंगा वैसे होगा। सोच लीजिए, क्योंकि आप मेरे लीडर है और मैं आपको जो बोलूंगा वो आपको करना है। क्योंकि होता क्या है पता है, जिनके साथ आप काम करते हैं वो आपको सिखाना शुरू कर देते हैं, और जो आपको सिखाना शुरू कर देते हैं उसको आप कुछ नहीं सिखा पाओगे। तो ये छह कमिटमेंट लेने के बाद आप काम करना शुरू करें। उसके बाद भी आप चेक कीजिए, जैसे तीन दिन चार दिन आपने फ़ोन किया, फ़ोन उठाता है कि नहीं, कोई बात बताओ वो बंदा बात फॉलो करता है कि नहीं। अगर आपको चार पाँच दिन में लगता है कि आपका सिलेक्शन गलत है, आपका बंदा आपकी बात नहीं मान रहा है, प्रायोरिटी नहीं दे रहा है, आपका फ़ोन नहीं उठा रहा है, तो फिर आपको अगला बंदा सिलेक्ट करना चाहिए। तो ऐसे दस लोगों को चुनने के लिए आपको लगभग बीस पच्चीस लोगों को सिलेक्ट करना पड़ेगा, उनके साथ ये प्रोसेस करना पड़ेगा। तो ये हमारा थर्ड स्टेप था जिसमें हमने दस बारह लोगों के साथ कमिटमेंट लेके काम करना शुरू किया। अब फोर्थ स्टेप में क्या करेंगे? फोर्थ स्टेप में हमें उनको प्रैक्टिकली हर चीज सिखाना शुरू करना पड़ेगा। अब यहाँ पे सिखाने में मैं आपको बताना चाहता हूँ आप सिखा कैसे सकते हैं। देखिए मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ, उस प्रोसेस से आप कुछ भी सिखा सकते हैं। आपने देखा होगा कि जंगल में शेर जो होता है वो अपने बच्चे को शिकार करना कैसे सिखाता है। शेर क्या करता है, जंगली भैंसे को पहले आधा मार देता है, शुरुआत में तो पूरा ही मार देता है, फिर बच्चों को बोलता है जाओ खाओ, पहले खाना सिखाता है बच्चों को, ठीक है। उसके बाद क्या कर रहा है, जैसे जंगली भैंसा है और कोई भी जानवर है, उसके पांव के ऊपर अटैक करेगा, गले के ऊपर अटैक करेगा, उसको आधा मार देगा, नाइन्टी परसेंट तक मार देता है। फिर थोड़ा थोड़ा वो तड़प रहा है, बच्चों को बोलता है जाओ इसको पूरा मारो और खाओ। ऐसे करते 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 शेर क्या करता है, बच्चों को पूरा शिकार करना सिखाता है। अब मान लीजिए शेर ने पहले दिन बच्चों को जंगली भैंसे के सामने भेज दिया कि जाओ इसका शिकार करो, क्या होगा, बच्चों का शिकार हो जाएगा, भैंसा बच्चों को मार देगा। इसीलिए डुप्लीकेशन का जो प्रोसेस है वो भी इस प्रकार से होता है। जैसे आपको किसी को तैरना सिखाना है, स्विमिंग सिखाना है, तो आपको उसको लेके पानी में जाना पड़ेगा। आप इसको मोटिवेट करोगे, जाओ तुम तैरो, जाओ कूद जाओ गंगा मैया में, हर कोई तैर सकता है, इसने तैरा उसने तैरा, मैं तैर गया, कुत्ता भी तैरता है, तुम तो फिर भी इंसान हो, तैरो। और आपका डाउनलाइन जाके पानी में कूद गया, वो वापस नहीं आएगा। फिर आप बोलते हैं सर हमारा डाउनलाइन डेड क्यों हो जाता है, वो तैरता क्यों नहीं है? भाई साथ में जाना पड़ता है, उसको सिखाना पड़ता है। वो थोड़ा पानी पी जाएगा लेकिन आपको तो तैरना आता है ना, आप उसको निकालोगे। तो उसी प्रकार से प्रैक्टिकल तरीके से आप उसको प्लानर बना सकते हैं, लीडर बना सकते हैं, सब कुछ सिखा सकते हैं। आपको उसको प्लान करना सिखाना है, ड्रेस कोड सिखाना है, मीटिंग ऑर्गेनाइज करना सिखाना है, होम मीटिंग करना सिखाना है, टीम मीटिंग करना सिखाना है, ग्रुप मीटिंग करना सिखाना है, सेमिनार ऑर्गेनाइज करना सिखाना है, सेमिनार में स्पीच देना सिखाना है, ट्रेनिंग देना सिखाना है, और उसके बाद जो आपने किया वो करना सिखाना है। जो आपने किया, भीड़ खड़ी की, दस लोग सिलेक्ट किया, कमिटमेंट लिया, डुप्लीकेट किया, अगर ये सिखा दिया तो दस लोग अपनी टीम में दस दस लोग डुप्लीकेट करेंगे, सौ लोग डुप्लीकेट हो जाएंगे। वो सौ लोग दस लोग डुप्लीकेट करेंगे, हजार लोग डुप्लीकेट हो जाएंगे। और मैं आपको बताना चाहूंगा, आप जिस भी कंपनी में, उस कंपनी में जो भी टॉप पे है उसने यही किया है, और ये बहुत बड़ा सीक्रेट है। ये मैंने आपको पहले दिन से जहां पे आप प्लान करना शुरू करें वहां से आप बहुत बड़ा बिजनेस करेंगे ना, उसका पूरा प्रोसेस बता दिया।
इस प्रोसेस में आप देख लीजिए आप कहां पे अटके हैं, आप प्लानर है कि नहीं। अगर प्लानर है तो आप शुरू कर सकते हैं, नहीं है तो प्लान दिखाना शुरू कीजिए, सीखना शुरू कीजिए। अगर आप प्लानर है तो अगला स्टेप आपके लिए भीड़ खड़ी करना है। भीड़ खड़ी करने के लिए आपको कहाँ क्या करना है, बिजी होना है। कहाँ पे हमने आपको बताया था active time, development time, productive time. Productive time में बिजी होना है। प्रोडक्टिव टाइम में बिजी हो जाइए, भीड़ खड़ी कीजिए। भीड़ खड़ी करने के बाद सिलेक्शन कीजिए, सिलेक्शन के बाद डुप्लीकेशन कीजिए। दुनिया का एक उसूल है, जो आपको आता है दूसरे को सिखा सकते हैं। आपको तैरना आता है, आप दूसरे को तैरना सिखा सकते हैं। आपको साइकिल चलाना आता है, आप दूसरे को साइकिल चलाना सिखा सकते हैं। आपको बाइक चलाना आता है, वो सिखा सकते हैं। आपको खाना बनाना आता है, वो सिखा सकते हैं। आपको कोई भाषा आती है, वो भी आप सिखा सकते हैं। जो आपको आता है आप दूसरे को सिखा सकते हैं, क्योंकि आपके लिए वो खेल है, बिल्कुल आसान है। अगले के लिए डिफिकल्ट है, आपके लिए बहुत ही आसान है। It is very easy for you because you know it very well. तो आपको जो आता है आप दूसरे को सिखा सकते हैं। तो बस वही है, आपको दिन में 10 प्लान करना आता है, आप सिखा दीजिए उसको। आपको बिजी होना आता है, सिखा दीजिए। आपको डुप्लीकेट करना आ गया, आप सिखा दीजिए। बस इतने में पूरा network marketing आ गया। ये जो प्रोसेस है, यही प्रोसेस है जीरो से हीरो बनने की, यही प्रोसेस है आम आदमी से खास आदमी बनने की। आप बन सकते हो, हजारों लोग बने, आप बन सकते हो, अगले व्यक्ति आप भी हो सकते हो। और मेरी उम्मीद है, मेरी दुआएं आपके साथ है। मैं चाहता हूं कि आप आगे बढ़े और आप हजारों लाखों लोगों को भी ये ज्ञान दें और उनको भी सिखाएं। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको ज़रूरत पड़े तो 5 बार देखिए, 10 बार देखिए, लेकिन आप प्रोसेस में मत भटकिए। मेहनत और मजदूरी का फर्क समझिए। अगर आप 2 साल, 3 साल, 4 साल से काम करें फिर भी टीम बिल्ड नहीं हो रहा है ना, तो मजदूरी हो रही है। आप स्ट्रगल करने के लिए इस बिजनेस में नहीं आए थे, आप मेहनत करने के लिए आए थे, आप कामयाब होने के लिए आए थे, आप अचीवमेंट करने के लिए आए थे। अगर एक व्यक्ति कामयाब हो सकता है तो हर कोई हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता? अगर कोई एक व्यक्ति कामयाब हुआ है तो आप भी हो सकते हैं। अगर आप इस प्रोसेस को अप्लाई करेंगे, डेफिनेटली मैं आपको बता दूं आपको 100% फायदा मिलेगा। और इसमें आपको कहीं भी कुछ भी दिक्कत है आप कमेंट्स में लिखिए, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। मुझे पूरा भरोसा है ये वीडियो आपको पसंद आया है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को उन लोगों तक जरूर भेजिएगा जिनको इनकी जरूरत है। Wish you all the best and be the best.
तो चलिए साथियों, आप लोगों ने पूरी वीडियो को देख चुके हैं साथियों। अगर ये वीडियो आपको लगता है कि नहीं आपके forsage के जितने भी लीडर हैं उनको ये वीडियो को देखना चाहिए और इनके ऊपर उनको फॉलोअप करना चाहिए, इनके ऊपर उनको काम करना चाहिए। जिस तरह से सर ने बताए साथियों, अभी जिस तरह से सर ने बताए हम लोगों को INVITE करने के लिए, उसके बाद टीम को बिल्ड करने के लिए आप अपनी टीम को किस तरह से डेवलप करना है साथियों, तो आप लोग इस वीडियो को दोबारा से देखिए या फिर अपने टीम लीडर को इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो चलिए साथियों, फिर मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ अगले दिन। तब तक के लिए हम आपसे लेते हैं इजाज़त। जय हिंद, जय forsage.